हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि किन्नरों के देवता अरावन का महाभारत से क्या संबंध है। देखिए, अरावन जो है ना, वो अर्जुन के पुत्र माने जाते हैं। एक बार अर्जुन इंद्रप्रस्थ को छोड़ करके हरिद्वार के आसपास घूमने गए थे। वहीं पर नागराज की कन्या, जिसका नाम था उलूपी, वो इन पर मोहित हो गई और इनको यानी कि अर्जुन को खींच करके अपने लोक यानी कि नागलोक लेकर चली गई और वहां पर अर्जुन को उलूपी से शादी करनी पड़ी और उन्हीं से अरावन पैदा हो गया। और ये एक विशेष काल में पैदा हुआ था, मतलब थोड़ा सा अलग था, हट कर था। और एक बार क्या हुआ कि महाभारत के युद्ध में ये भी मर गया, क्योंकि सब लोग लगभग मर ही गए थे, तो ये भी उसी युद्ध में मर गया। और मान्यता है कि इसी दिन, मतलब एक दिन ऐसा था जब वो मरा था, उसी दिन ये लोग जो किन्नर है ना, वो खास मानते हैं। उस दिन अरावन से शादी करते हैं और शोक भी मनाते हैं एक तरह से, और इसको अपना देवता भी मानते हैं अरावन को। और इसकी याद में हजारों किन्नर तमिलनाडु के कुवागम गांव में जमा होते हैं हर साल, और साल में एक दिन किन्नर सज धज कर अरावन से शादी करते हैं। हजारों किन्नर अरावन की दुल्हन के रूप में शादी समारोह में शिरकत करती हैं। और जो मंदिर के पुजारी होते हैं ना, वो किन्नरों के गले में कलाव बांधते हैं। अगले दिन अरावन देवता की मौत के साथ ही उनका वैवाहिक जीवन खत्म हो जाता है।